नमस्कार, आयुष्मान भव में बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। मैं हूं आपके साथ आपका एस्ट्रो फ्रेंड। आज दिनांक 22 फरवरी को जन्म पाए लोगों को हमारी तरफ से बहुत सारी बधाइयां, शुभकामनाएं और बहुत सारा प्यार। आज का दिन आपके लिए ऐतिहासिक हो। आज आपका पूरा साल हम प्रेडिक्ट करेंगे और पूरे साल के प्रेडिक्शन में हमको यही बताना है कि आप पूरे साल कैसे रहने वाले हैं। जिनकी आज शादी की सालगिरह है उनके लिए भी बहुत प्यारा सा मौका प्रकृति की कृपा से आपको मिलने जा रहा है। तो ये बहुत सारी जानकारी हम आप तक लेकर के आ चुके हैं। आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बताते हैं आपकी शिक्षा के विषय में। पढ़ाई के मामले में, शिक्षा के मामले में 22 फरवरी को पैदा हुए लोगों के लिए कई तरह की सौगात प्रकृति की कृपा से मिलेगी। एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाएगा, एग्ज़ाम में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। हर प्रकार से लाभ के अवसर आपको परीक्षा दे देगी, हर प्रकार से शुभता आपको परीक्षा दे देगी, हर प्रकार से उन्नति आपको परीक्षा दे देगी। लेकिन अप्रैल मई के बाद हेल्थ इशू आ सकते हैं। स्वास्थ्य आपका परेशान होगा, स्वास्थ्य आपको परेशान करेगा। जून जुलाई बहुत अच्छा है, जून जुलाई में दिक्कत नहीं आएगी। अगस्त सितंबर ये भी आपके लिए समय अनुकूल नहीं है। अगस्त सितंबर में कुछ मेजर इशू आ सकते हैं। अक्टूबर नवंबर बेहतरीन है, अक्टूबर नवंबर में आ रही बाधा दूर हो जाएगी। दिसंबर जनवरी में नई जगह एडमिशन आदि हो सकता है। 22 फरवरी को पैदा हुए लोगों के लिए व्यापारिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो अकस्मात प्राप्ति वाले लोग खुश हो जाएं, क्योंकि अप्रैल मई में कुछ ऐसा ही होने वाला है। कहीं निवेश किया था उसका उचित उचित लाभ, उत्तम लाभ आपको अप्रैल मई में मिलेगा। जमीन जायदाद का फायदा अगस्त सितंबर संभव हो सकता है। व्यापार को फैलाने के लिए अक्टूबर से दिसंबर का समय बहुत अनुकूल रहेगा, व्यापार को फैलाने के लिए। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए हम बता देते हैं कि थोड़ी सी मुसीबतें आएंगी शुरुआत में ही, अप्रैल मई तक कुछ दिक्कत रहेगी, तनाव का माहौल रहेगा ऑफिस में, एकदम स्ट्रेस से फील करेंगे। जुलाई अगस्त बॉस चेंज होगा, सब कुछ सामान्य हो जाएगा। अक्टूबर नवंबर मानसिक अशांति रहेगी, अक्टूबर नवंबर कुछ पारिवारिक दिक्कत भी प्राइवेट सेक्टर में प्रभावित करेगा। उसके बाद सब कुछ सामान्य होगा। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए अनुकूलता रहेगी, शुरुआत में ही वाहन का सुख मिल रहा है। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए कई प्रकार की सकारात्मकता रहेगी, लाभ के अवसर बनेंगे, परेशानियों का अंत होगा। आप पर कुछ आरोप प्रत्यारोप भी लग सकता है, लेकिन दिसंबर के आसपास। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए एक और हिदायत है, दूसरों पर भरोसा कम करिएगा, स्वयं पर भरोसा बढ़ाइएगा। इस वर्ष डिपार्टमेंटल एग्जाम का रिजल्ट अक्टूबर नवंबर में बहुत बढ़िया आएगा। जनवरी और फरवरी, 22 फरवरी के पहले पहले तक 2021 में शादी की बात हो सकती है फाइनल। दाम्पत्य जीवन में तनाव खत्म हो रहा है मार्च में भी, मई में भी और अगस्त में। मार्च, मई, अगस्त तनाव बिल्कुल कम हो जाएगा। किसी बहुत बड़ी मुसीबत से बाहर निकलेंगे और ये आपके लिए बहुत सकारात्मक रहेगा। दाम्पत्य जीवन में संतान सुख का लाभ दिसंबर जनवरी में पुनः एक बार परमात्मा की कृपा से मिलेगा। बहुत सुगम प्रसव की संभावना बनती है 22 फरवरी को पैदा हुए लोगों के लिए जो शादीशुदा है, कोई महिला है, प्रेग्नेंट है, बिल्कुल दिसंबर जनवरी में सुंदर सुशील बेहतरीन एक बच्चे को जन्म संभव है। लव लाइफ, यहाँ पर ब्रेकअप मार्च में भी है, जुलाई में भी है और नवंबर में भी है। मार्च, जुलाई, नवंबर छोड़ दिया जाए तो बाकी समय में तनाव खत्म रहेगा और रिश्ता आगे बढ़ सकता है। नए प्रपोजल अगस्त में संभव लग रहे हैं, उससे पहले मत करिएगा कुछ, नहीं तो दिक्कत बढ़ जाएगी। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और शुगर का जो लेवल है ये बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है मार्च, जून और नवंबर में। इस बीच में ऐसे लोग जो बॉर्डर लाइन पर हैं, जिनको डायबिटिक पॉसिबिलिटीज़ हैं, जिनके घर में हिस्ट्री है और जो 45 प्लस एज के हैं, उनके लिए ये अलार्मिंग स्टेज अब कन्वर्ट हो जाएगा, शुगर संभव है। चोट चपेट मई, अगस्त और थोड़ा बहुत अक्टूबर भी। अब हम उपाय बताते हैं। दिनांक 22 फरवरी को पैदा हुए लोगों के लिए उपाय है, प्रत्येक प्रातः पौधों को पानी दिया करिए, ये रूटीन में ले आइएगा पूरे साल, और लगातार 3 सप्ताह करके 3 बच्चों को पाठ्य पुस्तक भी देना आपके भाग्य को बढ़ाएगा, दोषों को कम करेगा, खत्म करेगा। जो आज शादी की है, जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, उनके लिए 3 बार किसी सफाई कर्मचारी को अन्न का दान करें और पति पत्नी मिलकर के एक पीपल का पौधा कहीं लगा दें। बस इतना सा करिए और फिर देखिए क्या कुछ आपके लिए सकारात्मक होने जा रहा है, क्या कुछ आपके लिए पॉजिटिव होने जा रहा है। तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही। आज कल परसों 3 दिन आप गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं। 25, 26 पुणे, 27, 28, 29 मुंबई। दिए गए तारीखों पर आप इन शहरों में मिलने के लिए तत्क्षण प्रयास करें, समय सुनिश्चित करें और मुलाकात करें। आपके शुभ दिन की मंगल कामना करते हैं। हमें अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, श्री राधे।